आज 15 फरवरी 2024 का दिन है। आज निफ्टी की वीकली एक्सपायरी और बाज़ार के अंदर काफ़ी लंबे समय तक निफ्टी और बैंक निफ्टी हम लोगों को साइडवेज दिखाई दिए, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जिन लोगों ने पेशेंस के साथ वेट किया होगा डेफिनेटली उन्हीं ने अच्छी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज़ को एंजॉय भी किया होगा। अब कल सिक्सटीन ऑफ फरवरी के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी के महत्वपूर्ण लेवल्स के ऊपर आप लोगों के साथ बातचीत करना चाहूँगा मैं। आज हम लोग वन डे टाइम फ्रेम के ऊपर चर्चा करेंगे। जनरली थर्टी मिनट और फिफ्टीन मिनट वन आवर के ऊपर हम लोग चर्चा करते हैं, लेकिन मुझे लगता है आज ज़रूरी है कि हम लोग वन डे कैंडल चार्ट को देखें। तो चलिए अपनी बातचीत को स्टार्ट करते हैं हम, और मैं चार्ट आप लोगों के सामने यहाँ पर प्रेजेंट कर देता हूँ। पहले हम लोग निफ्टी के ऊपर चर्चा स्टार्ट करते हैं और निफ्टी का जो चार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये वन डे कैंडल चार्ट ही यहाँ पर लगा हुआ है। मैं अपना वीडियो भी आप लोगों के साथ शेयर कर लेता हूँ। राइट, तो ये मेरा वीडियो भी आप लोगों के सामने आ गया। तो चलिए अपनी बातचीत को स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण कैंडल्स को पहले मैं आइडेंटिफाई करना चाहूँगा। ये निफ्टी का वन डे कैंडल चार्ट है और जैसे मैंने आपको बताया कि हम जो टाइम फ्रेम आज ले रहे हैं ये वन डे टाइम फ्रेम है, वन डे चार्ट आप लोगों के सामने है। अब इसमें सबसे पहले तो आपका ध्यान इन दो कैंडल्स के ऊपर लेकर के आना चाहूँगा। ये ट्विन कैंडल्स हैं, इस तरह की कैंडल्स को मैं बोलता हूँ ट्विन कैंडल्स। जब भी ये कैंडल्स बनती हैं ना तो ट्विन ट्विन कैंडल्स के बाद धमाका होता है, ऐसा मुझको लगता है। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इन ट्विन कैंडल्स ने एक जोन क्रिएट किया है। इस जोन को मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ, राइट। इन ट्विन कैंडल्स के जोन को आप लोगों के सामने यहाँ पर प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। ये ट्विन कैंडल्स का जोन और इस जोन को मैं एक रेजिस्टेंस जोन के तौर पर आइडेंटिफाई कर रहा हूँ। लुक एट this zone, जो इन दो कैंडल्स ने जोन क्रिएट किया है वो अपने आप में कितना ज़्यादा तगड़ा रेजिस्टेंस है वो आप देख सकते हैं। ज़रा आप इस कैंडल को देखिए जो कैंडल बनी थी दो फरवरी को, लुक एट this candle, और दो फरवरी की कैंडल में जो सेल ऑफ आया है वो आप देखिए कितना तगड़ा सेल ऑफ हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिला था। तो अनडाउटेडली ये जो जोन है ये अपने आप में एक तगड़ा रेजिस्टेंस का जोन है, ऐसा मैं बोल सकता हूँ, और ऐसा आपको दिखाई भी दे रहा है। यहाँ पर इस जोन के अगर मैं लेवल आइडेंटिफाई करूँ तो ऊपर की तरफ बाईस हज़ार एक सौ चौबीस का लेवल है और नीचे की तरफ जो लेवल मैं यहाँ पर आइडेंटिफाई करना चाहूँगा ये इक्कीस हज़ार नौ सौ तिरसठ का लेवल है, twenty one nine six three. अब ये जो दो कैंडल्स बनी हैं ये कब बनी हैं? ये ये पंद्रह जनवरी और सोलह जनवरी की कैंडल्स हैं, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन जनवरी की कैंडल है। उसके बाद काफ़ी लंबा समय बीत गया, काफ़ी लंबा समय बीत गया।
और इतना लंबा समय बीतने के बाद अब मुझे लगता है कि ये जो कल का प्राइस एक्शन है, सॉलिड बुलिश कैंडल, और उसके बाद आज ये आपको जो डोजी बनती हुई दिखाई दे रही है, लॉन्ग बुलिश कैंडल और उसके बाद ये डोजी, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये पूरी अच्छी पॉसिबिलिटी बनती है। मैं अपने शब्दों का चुनाव बहुत ही सावधानी पूर्वक करता हूँ, क्योंकि बाज़ार तो बाज़ार है, हमारे सारे अनुमान और सारी पॉसिबिलिटीज़ किनारे हो जाती हैं और बाज़ार पूरी तरह से विपरीत हो जाता है। मैं बहुत ही सावधानी पूर्वक बोलने की कोशिश करता हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है अब पूरी तरह से निफ्टी वेल पोजीशनड लग रहा है कि निफ्टी यहाँ से क्रॉस करके ऊपर की तरफ निकलने की कोशिश करे। ये जो बढ़िया डोजी कैंडल बनी है, ये डोजी कैंडल इसी बात की तरफ संकेत दे रही है, ऐसा मुझको लग रहा है। अब इसके लेवल्स जो हैं वो हम मार्क कर लेते हैं। आज अगर हम डोजी के हाई को मार्क करें तो डोजी का हाई हमको दिखाई दे रहा है इक्कीस हज़ार नौ सौ बावन का, और डोजी का अगर हम लो मार्क करें तो ये दिखाई दे रहा है हमको इक्कीस हज़ार सात सौ छियानबे के आसपास, राइट। इक्कीस हज़ार सात सौ छियानबे यानी कि आप मान लीजिए लगभग लगभग इक्कीस हज़ार आठ सौ का लेवल। तो मैं आपको यही राय दूंगा कि अगर आप इंट्राडे में प्ले कर रहे हैं तो इंट्राडे में आप इन्हीं लेवल्स को प्ले करने की कोशिश करिए। अगर इसके बीच में कहीं ओपनिंग होती है कल बाज़ार की तो बहुत अच्छी बात, मुझे लगता है बहुत तसल्ली के साथ आप इन लेवल्स के ऊपर या नीचे की मूव को आप पकड़ने की कोशिश कर सकते हैं। अगर इक्कीस हज़ार नौ सौ बावन के ऊपर की तेज़ी आती है, मुझे ऐसा लगता है फिर बाईस हज़ार और बाईस हज़ार से फिर ऊपर के लेवल आपको अच्छी तरह से पता ही है, ये हमें फिर बाईस हज़ार एक सौ और इसके ऊपर के लेवल भी हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं। इक्कीस हज़ार आठ सौ से नीचे की जो मूव है, यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण लेवल्स हैं जो मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट करना चाहूँगा। मुझे ऐसा लगता है इक्कीस हज़ार सात सौ साठ के आसपास का जोन काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसके नीचे ट्वेंटी वन सेवन हंड्रेड मुझे ऐसा लगता है इसके नीचे जाकर के बात करने की अभी कोई ज़रूरत नहीं दिखाई देती है। आप एक काम और कर सकते हैं, एक काम और कर सकते हैं, यहाँ पर अगर आप लॉन्ग स्ट्रैंगल भी बनाना चाहें तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लॉन्ग स्ट्रैंगल भी बना सकते हैं। बिल्कुल एकदम परफेक्ट डोजी बनती हुई दिखाई दे रही है। आज की ओपनिंग हुई है लगभग इक्कीस हज़ार नौ सौ छः के आसपास, और अभी जो करंट मार्केट प्राइस दिखाई दे रहा है, करंट मार्केट प्राइस दिखाई दे रहा है लगभग सी एम पी यानी कि करंट मार्केट प्राइस लगभग इक्कीस हज़ार नौ सौ तीन के आसपास। तो well position Nifty to cross further higher levels, शायद हमको प्री इलेक्शन रैली देखने को मिल सकती है। अब मैं आप लोगों के सामने दिखाना चाहूँगा कि क्या स्थिति है यहाँ पर।
ओपन इंटरेस्ट की, और आज की एक्सपायरी को छोड़ करके हम अगली एक्सपायरी के ऊपर ओपन इंटरेस्ट को देखेंगे। यहाँ पर हम 22 फरवरी की एक्सपायरी के लिए चर्चा कर रहे हैं। 22 फरवरी की एक्सपायरी वाली निफ्टी के ऊपर हम लोग देख रहे हैं सिचुएशन क्या है। तो एक बड़ी यहाँ पर क्लियरिटी 21,800 के ऊपर पुट साइड का बहुत सॉलिड ओपन इंटरेस्ट है, जो कि हमको 21,800 के ऊपर सपोर्ट की स्थिति को प्रेजेंट कर रहा है। 22,000 के आसपास यहाँ पर हमें कॉल साइड का तगड़ा ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है, जिससे हम यहाँ पर रेजिस्टेंस की स्थिति को मार्क कर रहे हैं। इसके फर्दर ऊपर फिर 22,100 का लेवल है। नीचे की तरफ बात करें तो 21,700 का लेवल है। तो यही लेवल्स हैं जो मैंने आपके सामने प्रेजेंट किए। मैं आपको ये भी दिखाना चाहूँगा कि आज वाई चेंज की सिचुएशन क्या है। हालांकि हम 22 फरवरी की बात करें, ध्यान से सुनिए, हम एक हफ्ते आगे की बात करें, उसके बावजूद भी यहाँ पर वाई में काफ़ी एक्टिविटी है, वेरी एक्टिव। यहाँ पर आप देख सकते हैं 21,800 के ऊपर और 21,700 के ऊपर भारी पी राइटिंग हम लोगों को देखने को मिल रही है। और यहाँ पर फिर 22,000 के ऊपर हमको काफ़ी कॉल राइटिंग और 22,100 के ऊपर काफ़ी कॉल राइटिंग दिखाई दे रही। तो लगभग वही ऑब्जर्वेशन है जो हम लोगों ने चार्ट के ऊपर भी शेयर किए हैं और यहाँ पर भी हम लोग देख रहे हैं। मैं आपको ये भी दिखाना चाहूँगा कि अभी आधे घंटे में क्या हुआ है, तीन बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं। काफ़ी एक्टिविटी, मुझे ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग लग रहा है कि 22 फरवरी की एक्सपायरी में भी काफ़ी काम हो रहा है, काफ़ी काम हो रहा है 22 फरवरी की एक्सपायरी में। अब ये लास्ट 30 मिनट के अंदर क्या हो रहा है आप देख सकते हैं, 22,000 के ऊपर काफ़ी सी राइटिंग हुई है। 21,950 और 21,900 के ऊपर हमको पुट राइटिंग भी दिखाई दे रही है, पुट राइटिंग भी दिखाई दे रही है। और साथ ही साथ हम इस बात को भी देख रहे हैं कि यहाँ पर हमें 21,900 की बात करें तो हमें कॉल साइड के ऊपर शॉर्ट कवरिंग भी दिखाई दे रही है। सी साइड के ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमको शॉर्ट कवरिंग भी देखने को मिल रही है। तो ये सिचुएशन है जो मैंने आप लोग के सामने प्रेजेंट करी है आखिरी के आधे घंटे में जो स्थिति रही है। लास्ट 15 मिनट के अंदर सिचुएशन क्या है वो भी देख लिए। 22 फरवरी की एक्सपायरी के लिए ये लास्ट 15 मिनट में क्या पोजीशंस बन रही हैं। 22,000 के लेवल के ऊपर लगातार हम लोगों को सी राइटिंग ही दिखाई दी। तगड़ा संघर्ष होने वाला है 22,000 के लेवल के ऊपर, लेकिन दोनों ही पार्टी मजबूत लग रही हैं, ऐसा मुझको लग रहा है।
ऐसा नहीं है कि कोई वन साइडेड सिचुएशन है, दोनों ही पार्टीज जो हैं, कॉल राइटर और पुट राइटर दोनों ही पूरी तरह से तैयार दिखाई दे रहे हैं, ऐसा संकेत मिल रहा है। मतलब ऐसा नहीं कि एक तरफ झुकाव लग रहा है, जो है दोनों तरफ से ही पोजीशंस का बिल्डअप हम लोगों को देखने को मिल रहा है। तो ये मैंने निफ्टी के बारे में आप लोगों के साथ चर्चा करी। अब बैंक निफ्टी के बारे में भी आप लोगों के साथ बातचीत करना चाहूँगा। बैंक निफ्टी के अंदर सिचुएशन और भी थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है। अगर हम वन डे कैंडल चार्ट के ऊपर देखें तो ये बैंक निफ्टी का चार्ट मैंने आप लोगों के सामने प्रेजेंट किया। इस चार्ट को अच्छी तरह से हम लोग देखेंगे और यहाँ से भी कुछ महत्वपूर्ण ऑब्जर्वेशन लेंगे। ये वो चीज़ है जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, राइट। आप अच्छी तरह से देखिए, बहुत अच्छी तरह से जो मैं आपके सामने बात रखना चाह रहा हूँ वो बात आप सुनिए भी और देखिए भी। यहाँ पर मैं एक हॉरिजेंटल लाइन ले लूँ, मैं ये एक हॉरिजेंटल लाइन ले रहा हूँ। आप इस लाइन को देखिए, ये जो लाइन मैंने ड्रॉ करी है, और ये लाइन कौन सी आपको दिखाई दे रही है, ये छियालीस हज़ार तीन सौ दस और ये फिर छियालीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर, ये इससे थोड़ा नीचे की लाइन है, थोड़ा मैं इसको और खिसकाना चाहूँगा। ये जो लाइन मैंने आप लोगों के सामने प्रेजेंट करी है, इस लाइन को अगर आप देखिए तो इस लाइन में आप बार बार आप देखेंगे, अब इसी लाइन से ऊपर जाने की तैयारी लग रही है, ऐसा मुझको लग रहा है। ये जो जोन है ये बेसिकली छियालीस हज़ार तीन सौ से छियालीस हज़ार तीन सौ पचास का जोन है। ये जोन अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण जोन है। इसके ऊपर और फिर इसके नीचे और अब फिर इसके ऊपर जाने की तैयारी मुझको दिखाई दे रही है। इस वजह से ये जोन और ये लेवल जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप बल्कि पूरा मान सकते हैं कि छियालीस हज़ार तीन सौ से लेकर के छियालीस हज़ार चार सौ ये जोन अपने आप में बहुत ही क्रिटिकल होने वाला है और ये बात मैं आपको दिखाऊंगा भी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं इसको थोड़ा सा अब जूम कर देता हूँ। यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। आप देख रहे हैं ये राइट, ये दिन याद है ना आपको? ये कौन सा दिन है बताइए? ये आप लोगों के साथ मैं इंटरेक्टिव सेशन करता हूँ। ये कौन सा दिन है, ये डेट याद है आपको? ये कौन सी डेट है ये बाबूजी? ये डेट है चार दिसंबर की, राइट? चार दिसंबर ही की डेट है ना ये। ये कौन सा दिन था? चार दिसंबर का दिन कौन सा था? फोर्थ ऑफ दिसंबर का दिन आपको याद होना चाहिए। जब आ, जब ये बात पता चली थी हम लोगों को कि चुनाव के नतीजे क्या है रहे, वो चार दिसंबर यहाँ पर हम लोगों को एक गैप अप हम लोगों को देखने को मिला था, राइट। ये चुनाव के बाद और उसका असर यहाँ पर चार दिसंबर को हम लोगों को दिखाई दिया था। और चार दिसंबर के बाद आप देख सकते हैं ये ये वही रेड कलर की लाइन है जिसको मैंने मार्क किया था, ये वही रेड कलर की लाइन है जिसको मैंने मार्क कर रखा है, राइट।
ये वही रेड कलर की लाइन है। यहाँ पर ये लेवल कौन सा था, ये वही छियालीस हज़ार तीन सौ पचास, और छियालीस हज़ार तीन सौ पचास को क्रॉस करके ये ऊपर निकला था और फिर सारा प्राइस एक्शन हमको छियालीस हज़ार तीन सौ पचास के ऊपर ही दिखाई दिया था, यानी कि forty six three five zero के ऊपर का सारा प्राइस एक्शन था। फिर उसके बाद आपको ये दिन अच्छी तरह से ध्यान होगा, ये कैंडल आपको अच्छी तरह से ध्यान होगी जब जब H D F C bank के अंदर क्या आया था, H D F C bank के अंदर हमको भारी सेल ऑफ देखने को मिला था, राइट। फिर उसके बाद ये छियालीस हज़ार तीन सौ पचास को तोड़ करके नीचे आया, फिर यहाँ पर सारा प्राइस एक्शन रहा है छियालीस हज़ार तीन सौ पचास के नीचे। अब वापस पूरी तैयारी दिखाई दे रही है छियालीस हज़ार तीन सौ पचास को क्रॉस करके ऊपर निकलने की, ऐसा लग रहा है। होगा या नहीं होगा वो बात की बात है। तो ये स्थिति मैंने आप लोगों के सामने प्रेजेंट करी है। अब यहाँ पर ये सारी चीज़ें हम लोग हटा देते हैं और जोन्स की बात कर लेते हैं, लेवल्स की बात कर लेते हैं, तो ज़्यादा आसानी रहेगी आप लोगों के लिए ये समझना भी। तो कल जिस तरह की कैंडल बनी थी और आज अगर हम उस कैंडल को मिला करके देख रहे हैं, देख रहे हैं ना, तो ये जिस तरह की कल कैंडल बनी है, ये long bullish candle, long bullish candle, long bullish और प्लस ये सॉलिड बुलिश हैमर, ये अपने आप में पूरी तरह से तैयारी दिखाई दे रही है। ये तैयारी दिखाई दे रही है इसी लाइन को क्रॉस करके ऊपर निकलने की, जो कि छियालीस हज़ार तीन सौ पचास का लेवल है। तो आप आज के हाई को अच्छी तरह से नोट कर ली, आज का हाई आपको क्या दिखाई दे रहा है और आज के लो, इन्हीं लेवल्स को हम लोग प्ले करने की कोशिश करेंगे। ये अभी जो हमको लेवल दिखाई दे रहा है, आज अभी हम लोगों को हाई बनता हुआ दिखाई दिया है लगभग छियालीस हज़ार दो सौ छप्पन का। तो अभी आप थोड़ा वेट कर सकते हैं और इसके ऊपर आप फिर छियालीस हज़ार तीन सौ पचास के ऊपर की तेज़ी को प्ले करने की कोशिश कर सकते हैं। यहाँ पर अभी इमीडिएट जो जोन है, जहाँ से बार बार हम लोगों को आप देख सकते हैं इस जोन से गिरावट दिखाई दी है, फिर यहाँ से हमको गिरावट दिखाई दी है, फिर यहाँ से भी हमको गिरावट दिखाई दी है, कई बार गिरावट आई है। तो ये जोन जो है इसका कलर भी मैं चेंज कर देता हूँ। ये एक रेजिस्टेंस जोन के तौर पर मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। ये छियालीस हज़ार नौ सौ तैंतालीस से लेकर के छियालीस हज़ार चार सौ चौरानबे, चार सौ चौरानबे का मतलब हो गया छियालीस हज़ार पाँच सौ, ये लेवल्स। तो स्टेप बाय स्टेप मैनर में ऊपर पहुंचेंगे, एकदम रॉकेट भी बन सकता है, लेकिन छियालीस हज़ार तीन सौ पचास, उसके बाद छियालीस हज़ार चार सौ, छियालीस हज़ार चार सौ के बाद छियालीस हज़ार पाँच सौ, और उसके बाद फिर हम स्टेप बाय स्टेप मैनर में ऊपर की स्थिति को देख सकते हैं। आज का ओपनिंग का लेवल भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज जहाँ पर ओपन हुआ है ना, ये लेवल भी बहुत ही क्रिटिकल लेवल है। आज हम लोगों को ओपन होता हुआ दिखाई दिया है छियालीस हज़ार सत्ताईस का।
इस लेवल को भी आप अच्छी तरह से मार्क कर लीजिए। ये आज की ओपनिंग का लेवल है। जनरली लोग क्या करते हैं, जब हम ओ एच एल सी की बात करते हैं तो लोग इसको तो देखते हैं, हाई को तो देखते हैं, लो को देखते हैं, लेकिन ओपन को भूल जाते हैं। ओपन को भूलना नहीं चाहिए, ओपन का लेवल भी बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण है। कल अगर हमें इसके नीचे का मूव मिलता है छियालीस हज़ार सत्ताईस का, इसके नीचे का मूव, तो इसके नीचे का मूव वीकनेस को ट्रिगर कर सकता है और फिर हमें आज के लो की तरफ मूव देखने को मिल सकता है, जो कि पैंतालीस हज़ार, let me check आज का लो कितना है, पैंतालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे के आसपास का लेवल है। तो ये कुछ लेवल मैंने आप लोगों के सामने प्रेजेंट किए बैंक निफ्टी के बारे में। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ओपन इंटरेस्ट की क्या स्थिति है बैंक निफ्टी के अंदर। हम लोग जल्दी से देखते हैं। बैंक निफ्टी में हम लोग जो एक्सपायरी लेंगे वो 21 फरवरी की एक्सपायरी लेंगे। ये 21 फरवरी की एक्सपायरी के लिए हम लोग बैंक निफ्टी को स्टडी कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं छियालीस हज़ार का लेवल, छियालीस हज़ार के लेवल का क्या सिग्निफिकेंस है, आज क्या सिग्निफिकेंस है, आज इस लेवल का क्या महत्व है। आज हमारी जो ओपनिंग हुई थी टुडे, आज की जो ओपनिंग हुई थी वो चालीस हज़ार के ऊपर हमको ओपनिंग होती हुई दिखाई दी थी। तो चालीस हज़ार के लेवल के ऊपर अभी हमें पुट साइड का ओपन इंटरेस्ट ठीक ठाक दिखाई दे रहा है यहाँ पर। लेकिन इस बात को भी समझना है कि कॉल्स साइड का भी ओपन इंटरेस्ट लगभग पास में ही है। अभी फ़िलहाल हम चालीस हज़ार के लेवल को सपोर्ट के तौर पर एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अगर चालीस हज़ार का लेवल ब्रीच होता है तो नीचे की तरफ हम फोर्टी फाइव नाइन हंड्रेड और फोर्टी फाइव एट हंड्रेड के ऊपर सपोर्ट की उम्मीद करेंगे। रेजिस्टेंस की बात करें तो ऊपर की तरफ छियालीस हज़ार दो सौ का लेवल है, छियालीस हज़ार तीन सौ के आसपास के लेवल्स हैं, ये सब रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं। छियालीस हज़ार चार सौ का लेवल है। ये जोन आपको अच्छी तरह से मैं दिखा चुका हूँ, ये जोन बहुत ही क्रिटिकल है। छियालीस हज़ार तीन सौ, छियालीस हज़ार चार सौ और इसके ऊपर फिर छियालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल जो है ये अपने आप में एक रेजिस्टेंस के तौर पर हम लोगों को दिखाई दे रहा है। ये अभी सिचुएशन मैंने आप लोगों के सामने प्रेजेंट करी है। मैं आपको ये भी दिखाना चाहूँगा कि आज वाई के अंदर क्या चेंज हुआ है। वाई का चेंज आप लोगों के सामने छियालीस हज़ार के लेवल के ऊपर भारी पुट राइटिंग हम लोगों को होती हुई दिखाई दी है, जो कि हमको ये बता रही है कि हम यहाँ पर सपोर्ट की उम्मीद कर सकते हैं। बाकी अगर आप देखिए तो छियालीस हज़ार दो सौ के ऊपर सी राइटिंग है, छियालीस हज़ार तीन सौ के ऊपर भी हमको अच्छी सी राइटिंग दिखाई दे रही है, फिर छियालीस हज़ार चार सौ, छियालीस हज़ार पाँच सौ, इन सभी लेवल्स के ऊपर हम लोगों को अच्छी या स्ट्रॉन्ग सी राइटिंग देखने को मिल रही है। चार्ट के ऊपर जो लेवल महत्वपूर्ण है वो आपको अच्छी तरह से पता है, छियालीस हज़ार तीन सौ से छियालीस हज़ार चार सौ का जोन जो है ये अपने आप में काफ़ी क्रिटिकल जोन होने वाला है। आखिरी के कुछ मिनटों में पोजीशंस कैसी बनी वो भी देख लेते हैं। लास्ट थर्टी मिनट में जो पोजीशंस बनी है इनको देख लेते हैं। लास्ट थर्टी मिनट की अगर हम बातचीत करें तो ओहो गुड न्यूज़, छियालीस हज़ार तीन सौ के ऊपर, छियालीस हज़ार चार सौ के ऊपर और छियालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर, वाह, यहाँ पर हम लोगों को पी राइटिंग की सिचुएशन दिखाई दे रही है, जो कि हमको ये बता रही है कि और फर्दर तेज़ी की उम्मीद कर रहे हैं काफ़ी सारे ट्रेडर्स। ये अपने आप में एक संकेत है आखिरी के आधे घंटे में जो पोजीशंस बनी है। लास्ट फिफ्टीन मिनट की बात करें तो लास्ट फिफ्टीन मिनट में भी आप देख सकते हैं क्या हुआ है। लास्ट फिफ्टीन मिनट के अंदर क्या हुआ है, लास्ट फिफ्टीन मिनट में भी आप देख सकते हैं छियालीस हज़ार तीन सौ, छियालीस हज़ार चार सौ और छियालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर हमको यहाँ पर पुट राइटिंग की सिचुएशन दिखाई दे रही है। तो ये भी तेज़ी की तरफ ही इशारा कर रही है। तो ऑल इन ऑल जो संकेत मिल रहे हैं वो तो देखिए थोड़े से यहाँ से और हायर लेवल्स के ही बन रहे हैं। अब होगा क्या वो तो कल ही पता चलेगा। तो अपनी अपनी बातचीत को मैं यहीं पे वाइंड अप करना चाहूँगा। आप मुझे आज्ञा दी, आप लोगों के साथ कल फिर से लाइव स्ट्रीम में जुड़ने की कोशिश करूँगा। सभी लोगों को राम राम बोलना चाहूँगा मैं।